हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम जानेंगे कि Excel में कैसे हम stock journal को क्रिएट करते हैं। ये हमने अपना stock journal क्रिएट किया हुआ है। इसमें हमारे पास दो शीट हैं। एक शीट है जहां पर हम अपनी स्टॉक की बाय और सेल की एंट्री करेंगे। एक शीट है जहां पर हमने Dashboard क्रिएट किया है। Dashboard में हमारा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, टोटल हमको कितना प्रॉफिट हुआ है, लॉस हुआ है, प्रॉफिटेबल ट्रेड्स हमारी कितनी थी, कितनी ट्रेड्स के अंदर हमको लॉस हुआ, तो वो सब हम यहाँ पर देख सकते हैं। पहले हम देख लेते हैं कि ये शीट वर्क कैसे करेगी। सबसे पहले यहाँ पर हम अपनी कैपिटल बताएंगे। ये हमने अपनी कैपिटल बता दी। इसके बाद हम यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर हम सीरियल नंबर डालेंगे, स्टॉक का नाम बताएंगे। सीरियल नंबर यहाँ पर डालना ज़रूरी है। अगर सीरियल नंबर हम यहाँ पर नहीं बताते हैं तो आगे जो शीट की कैलकुलेशन है वो वर्क नहीं करेगी। तो पहले हम सीरियल नंबर डालेंगे, स्टॉक का नाम बताएंगे। इसके बाद यहाँ पर हम डेट डालेंगे कि किस डेट पर हमने स्टॉक को बाय किया। यहाँ पर क्वांटिटी आ जाएगी, जिस रेट पर बाय किया है वो रेट हम यहाँ पर बता देंगे। अब यहाँ पर क्वांटिटी और रेट के हिसाब से जो भी अमाउंट हमारा लगा होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर है एंट्री सेकंड और एंट्री थर्ड। अगर स्टॉक के अंदर हम एंट्री एक से ज़्यादा बार लेते हैं तो उसको हम यहाँ पर बता सकते हैं। अभी जैसे इसी स्टॉक के अंदर हमने सेम डेट पर दोबारा से एंट्री ली। अब हमने 25 स्टॉक लिए 420 के हिसाब से। जो हमारा अमाउंट लगा वो लगा 10,500। ऐसे ही अगर हम थर्ड टाइम एंट्री लेंगे तो उसको हम यहाँ पर बता देंगे। इसके बाद अब जैसे हमने इस स्टॉक के अंदर एंट्री ली, हमने दो बार एंट्री ली, तो इस स्टॉक के अंदर हमारा टोटल अमाउंट कितना लगा वो हमारा यहाँ पर आ रहा है। एंट्री लेते वक्त हमारा एक बार प्राइस था चार सौ रुपये और दूसरी बार रेट था चार सौ बीस रुपये। इसके हिसाब से जो हमारा नया एवरेज प्राइस आया वो आया चार सौ सात रुपये। टोटल नंबर ऑफ क्वांटिटी जो भी हमारी स्टॉक की होगी वो यहाँ पर आ जाएगी। इतना काम हो गया जब हम स्टॉक को बाय करेंगे। अब जानते हैं जब हम स्टॉक को सेल करेंगे तब उसकी एंट्री हम कैसे करेंगे। साथ ही साथ जब हम स्टॉक को सेल करेंगे तब हमारा प्रॉफिट या लॉस कैसे शो होगा। तो जब हम पोजीशन को क्लोज करेंगे तो यहाँ पर हमने उसके लिए एग्जिट वन और एग्जिट टू क्रिएट किया हुआ है। यहाँ पर हम डेट डालेंगे, क्वांटिटी बताएंगे और रेट डालेंगे।
अमाउंट हमारा यहाँ पर आ जाएगा। अभी मैं क्वांटिटी को आधी कर देता हूँ। मान लेते हैं कि पोजीशन को हमने दो बारी में क्लोज किया, इसको हम 40 कर लेते हैं। इसके बाद सेम डेट में जो क्वांटिटी हमारे पास बची थी उनको भी हमने बेच दिया। एग्जिट की एंट्री बताने के बाद अब हमारे पास सेक्शन है Profit and Loss का। सबसे पहले यहाँ पर आ रहा है नेम, तो जो भी स्टॉक का नाम होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। हमको बार-बार पीछे जाकर स्टॉक का नाम देखने की ज़रूरत नहीं है। हम एक बार स्टॉक का नाम यहाँ पर बताएंगे, वो अपने आप यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद जो भी हमको प्रॉफिट या लॉस हुआ वो यहाँ पर आ जाएगा। हमारी जो भी ब्रोकरेज लगी वो हम यहाँ पर बता देंगे। इसके बाद है हमारे पास net profit and loss. Brokerage हटाने के बाद जो भी हमारा नेट प्रॉफिट या लॉस होगा वो अमाउंट हमारा यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद है प्रॉफिट या लॉस। अब अगर हमारा प्रॉफिट होगा तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे प्रॉफिट, अगर लॉस होगा तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे लॉस। अभी यहाँ पर हमारा प्रॉफिट हुआ है तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं प्रॉफिट। अब हम वापस से यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ पर जो हमारा प्रॉफिट है वो अपडेट हो गया है। इसके साथ ही साथ जो हमारी नेट कैपिटल है वो भी चेंज हो गई है। इस तरीके से हम बाय और सेल की एंट्री करेंगे। अभी यहाँ पर मैं दो तीन एंट्री और पास कर लेता हूँ। इसके बाद हम देखेंगे कि इस शीट का जो फाइनल ओवरव्यू है और यहाँ पर जो हमने Dashboard क्रिएट किया है वो वर्क कैसे करेगा। तो यहाँ पर हमने अपनी एंट्रीज को कर दिया है। अगर यहाँ पर हम Profit and Loss को देखें तो चार एंट्रीज हमारी ऐसी हैं जिनके अंदर हमको प्रॉफिट हुआ है और एक एंट्री ऐसी है जिसके अंदर हमको लॉस हुआ है। टोटल प्रॉफिट और टोटल लॉस हम यहाँ पर देख सकते हैं। ये हमारी बाय और सेल की एंट्रीज हो गई। आगे जैसे जैसे हमारी एंट्रीज होंगी उनको हम यहाँ पर करते जाएंगे। अब जान लेते हैं कि हमारा Dashboard कैसे वर्क करेगा। हम होम बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम Dashboard के ऊपर आ जाएंगे। तो जैसे जैसे हम एंट्री करेंगे उस हिसाब से यहाँ पर Dashboard हमारा Automatic अपडेट होता जाएगा। यहाँ पर हमारी कैपिटल शो हो रही है, टोटल जो हमारा प्रॉफिट होगा वो यहाँ पर आ रहा है। ऐसे ही यहाँ पर लॉस शो होगा। कैपिटल में प्रॉफिट और लॉस की एडजस्टमेंट होने के बाद जो हमारी नेट कैपिटल है वो यहाँ पर शो होगी। टोटल हमने कितनी ट्रेड्स ली वो हम यहाँ पर देख सकते हैं।
इसके बाद कितनी ट्रेड्स ऐसी थी जिसके अंदर हमको प्रॉफिट हुआ और लॉस हुआ वो हमको यहाँ से पता चल जाएगा। इसके बाद ये हमारा चार्ट है। टोटल ट्रेड जो हमने ली जिसमें हमको सबसे ज़्यादा प्रॉफिट हुआ वो पाँच ट्रेड हमको यहाँ पर शो होंगी। चार्ट को अपडेट करने के लिए हम डेटा टैब के अंदर आएंगे। यहाँ पर ऑप्शन है रिफ्रेश ऑल। जब हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो चार्ट हमारा अपडेट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हमने तीन बटन क्रिएट किए हैं। सबसे पहला है होम बटन। होम बटन है हमारा Dashboard के लिए। इसके बाद है ट्रेड बुक। जब हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हम इस शीट के ऊपर आ जाएंगे। वापस से हमको Dashboard पे जाना है तो हम होम बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो लास्ट बटन है वो है चैट के लिए। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप Instagram पर मुझसे बात कर सकते हैं। मुझसे जितनी जल्दी हो पाएगा मैं यहाँ पर आपको रिप्लाई कर दूंगा। इस शीट को डाउनलोड करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। आपका कोई भी क्वेश्चन है आप नीचे कमेंट करके या Instagram पर पूछ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.